नमस्कार, मैं प्रिया, साप्ताहिक रोजगार समाचार में आपका स्वागत है। आज साप्ताहिक रोजगार समाचार में हम आपसे बात करेंगे UPSC, DSSSB, ESIC, MPHC, UKSSSC, Rajasthan education department, AIIMS, BSF, MPSC, MPNHM की तरफ से निकाली गई रिक्तियों के बारे में। सबसे पहले हम बात करेंगे Odisha public service commission OPSC की तरफ से निकाली गई रिक्तियों के बारे में। पद का नाम है assistant section officer group B. Total number of vacancies की बात करें तो सभी पदों को मिलाकर रिक्तियों की कुल संख्या सात सौ छियानवे है। जहां तक शैक्षणिक योग्यता की बात है तो अभ्यर्थियों के पास ग्रेजुएशन किसी भी डिसिप्लिन में होना अनिवार्य है। उम्र सीमा की बात करें तो 21 से 32 साल तय की गई है। वहीं एप्लीकेशन फीस की बात करें तो एससी एसटी जो ओडिशा के रहने वाले हैं उन्हें कोई आवेदन शुल्क नहीं देना होगा। पीएच को भी कोई आवेदन शुल्क नहीं देना होगा और बाकी सभी श्रेणी के लोगों को पांच सौ रुपए आवेदन शुल्क के रूप में जमा करने होंगे। आखिरी तारीख 25 फरवरी 2022 तय की गई है। वहीं आधिकारिक वेबसाइट की बात करें तो आप www.opsc.gov.in पर जाकर आवेदन भर सकते हैं। इसके बाद अब हम बात करेंगे Delhi subordinate service selection board DSSSB की तरफ से निकाली गई रिक्तियों के बारे में। पद का नाम है junior engineer section officer. Total number of vacancies की बात करें तो सभी पदों को मिलाकर रिक्तियों की कुल संख्या छह सौ इक्यानवे है। जहां तक डिसिप्लिन की बात है तो सिविल और इलेक्ट्रिकल तय किया गया है। वहीं शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो अभ्यर्थियों के पास डिग्री रेलेवेंट डिसिप्लिन में या डिप्लोमा रेलेवेंट इंजीनियरिंग डिसिप्लिन में और दो साल का प्रोफेशनल एक्सपीरियंस होना अनिवार्य है। उम्र सीमा की बात करें तो अठारह से सत्ताईस साल तय किया गया है। वहीं एप्लीकेशन फीस की बात करें तो आवेदकों को जो यूआर, ईडब्ल्यूएस और ओबीसी है उन्हें सौ रुपए, एससी, एसटी, पीएच और महिला ईएक्सएसएम को कोई आवेदन शुल्क नहीं देने होंगे। आखिरी तारीख 9 फरवरी 2022 तय की गई है। वहीं आधिकारिक वेबसाइट की बात करें तो आप D S S S B dot Delhi dot G O V dot I N पर जाकर आवेदन भर सकते हैं। इसके बाद अब हम बात करेंगे employee state insurance corporation ESIC की तरफ से निकाली गई रिक्तियों के बारे में। पद का नाम है multitasking staff MTS, upper divisional clerk UDC, stenographer group C. Total number of vacancies की बात करें तो सभी पदों को मिलाकर रिक्तियों की कुल संख्या तीन हजार आठ सौ पैंसठ है। जहां तक शैक्षणिक योग्यता की बात है तो अभ्यर्थियों के पास मैट्रिकुलेशन या टेन प्लस टू या और साथ ही साथ हिंदी टाइपिंग और अंग्रेजी टाइपिंग का ज्ञान होना अनिवार्य है। इसके साथ ही ग्रेजुएशन की डिग्री रखने वाले उम्मीदवार भी योग्य माने जाएंगे। उम्र सीमा न्यूनतम अठारह साल और अधिकतम सत्ताईस साल तय की गई है। वहीं एप्लीकेशन फीस की बात करें तो यूआर ओबीसी को पांच सौ रुपए, एससी एसटी पीएच और महिलाओं को दो सौ पचास रुपए आवेदन शुल्क के रूप में जमा करने होंगे। आखिरी तारीख पंद्रह फरवरी दो हजार बाईस तय की गई है। वहीं आधिकारिक वेबसाइट की बात करें तो आप W W W dot E S I C dot N I C dot I N पर जाकर आवेदन भर सकते हैं। इसके बाद अब हम बात करेंगे employee state insurance corporation ESIC की तरफ से निकाली गई रिक्तियों के बारे में। पद का नाम है insurance medical officer. Total number of vacancies की बात करें तो सभी पदों को मिलाकर रिक्तियों की कुल संख्या ग्यारह सौ बीस है। जहां तक शैक्षणिक योग्यता की बात है तो अभ्यर्थियों के पास एमबीबीएस डिग्री होना अनिवार्य है। उम्र सीमा की बात करें तो अधिकतम पैंतीस साल तय की गई है। वहीं एप्लीकेशन फीस की बात करें तो एससी, एसटी, पीडब्ल्यूडी और महिलाओं को ईएक्सएसएम और डिपार्टमेंटल कैंडिडेट्स को दो सौ पचास रुपए और बाकी सभी श्रेणी के लोगों को पांच सौ रुपए आवेदन शुल्क के रूप में जमा करने होंगे। आखिरी तारीख इकतीस January दो हजार बाईस तय की गई है। वहीं आधिकारिक वेबसाइट की बात करें तो आप W W W dot E S I C dot N I C dot I N पर जाकर आवेदन भर सकते हैं।
इसके बाद अब हम बात करेंगे मध्य प्रदेश हाईकोर्ट MPHC जबलपुर की तरफ से निकाली गई रिक्तियों के बारे में। पद का नाम है सिविल जज junior division. Total number of vacancies की बात करें तो सभी पदों को मिलाकर रिक्तियों की कुल संख्या 123 है। जहां तक शैक्षणिक योग्यता की बात है तो अभ्यर्थियों के पास बैचलर्स डिग्री लॉ में होना अनिवार्य है। उम्र सीमा की बात करें तो 21 से 35 साल के अभ्यर्थी इन पदों के लिए आवेदन भर सकते हैं। एप्लीकेशन फीस की बात करें तो रिजर्व कैटेगरी जो मध्य प्रदेश के रहने वाले हैं उनको छह सौ सैंतालीस रुपए और बाकी सभी श्रेणी के लोगों को एक हजार सैंतालीस दशमलव आठ दो रुपए जमा करने होंगे। आखिरी तारीख सत्ताईस January 2022 तय की गई है। वहीं आधिकारिक वेबसाइट की बात करें तो आप M P H C dot G O V dot I N पर जाकर आवेदन भर सकते हैं। इसके बाद अब हम बात करेंगे Uttarakhand subordinate service selection commission UKSSSC की तरफ से निकाली गई रिक्तियों के बारे में। पद का नाम है police constable, male constable, PAC, IRB, constable fireman male and female. Total number of vacancies की बात करें तो सभी पदों को मिलाकर रिक्तियों की कुल संख्या 1521 है। जहां तक शैक्षणिक योग्यता की बात है तो अभ्यर्थियों के पास टेन प्लस टू या इसके समकक्ष और साथ ही साथ स्टैंडर्ड मेजरमेंट हाइट और चेस्ट का होना अनिवार्य है। उम्र सीमा की बात करें तो अठारह से बाईस साल तय की गई है। हालांकि एज रिलैक्सेशन जो है रिजर्व कैटेगरी को दिया जाएगा। एप्लीकेशन फीस की बात करें तो आवेदकों को इन पदों के लिए कोई आवेदन शुल्क नहीं दिया गया है। आखिरी तारीख 16 फरवरी 2022 तय की गई है। वहीं आधिकारिक वेबसाइट की बात करें तो आप S S S C dot U K dot G O V dot I N पर जाकर आवेदन भर सकते हैं। इसके बाद अब हम बात करेंगे एलिमेंट्री एजुकेशन डिपार्टमेंट राजस्थान की तरफ से निकाली गई रिक्तियों के बारे में। पद का नाम है primary teacher, upper primary teacher. Total number of vacancies की बात करें तो सभी पदों को मिलाकर रिक्तियों की कुल संख्या बत्तीस हजार है। जहां तक सब्जेक्ट की बात है तो इसमें अंग्रेजी, हिंदी, संस्कृत, उर्दू, पंजाबी, सिंधी, सोशल स्टडीज और मैथमेटिक्स तय किया गया है। जहां तक शैक्षणिक योग्यता की बात है तो अभ्यर्थियों के पास टेन प्लस टू या ग्रेजुएशन डिप्लोमा के साथ एलिमेंट्री में या फिर स्पेशल एजुकेशन या ग्रेजुएशन बैचलर्स ऑफ एलिमेंट्री में या फिर स्पेशल एजुकेशन या बीएड या इसके समकक्ष कोई डिग्री रेलेवेंट सब्जेक्ट में होना अनिवार्य है। उम्र सीमा की बात करें तो अठारह से चालीस साल तय की गई है। हालांकि एज रिलैक्सेशन रिजर्व कैटेगरी को दिया जाएगा। एप्लीकेशन फीस की बात करें तो यूआर, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस को सौ रुपए, एनसीएल, ओबीसी को सत्तर रुपए, एससी, एसटी, पीडब्ल्यूडी को साठ रुपए। आखिरी तारीख नौ फरवरी 2022 तय की गई है। वहीं आधिकारिक वेबसाइट की बात करें तो आप education dot Rajasthan dot G O V dot I N पर जाकर आवेदन भर सकते हैं। इसके बाद अब हम बात करेंगे Odisha public service commission OPSC की तरफ से निकाली गई रिक्तियों के बारे में। एग्जाम का नाम है Odisha civil service examination. Total number of vacancies की बात करें तो सभी पदों को मिलाकर रिक्तियों की कुल संख्या चार सौ पांच है। जहां तक शैक्षणिक योग्यता की बात है तो अभ्यर्थियों के पास बैचलर्स डिग्री किसी भी डिसिप्लिन में होना अनिवार्य है। उम्र सीमा की बात करें तो इक्कीस से बत्तीस साल तय की गई है। हालांकि एज रिलैक्सेशन रिजर्व कैटेगरी को दिया जाएगा। एप्लीकेशन फीस की बात करें तो एससी एसटी जो उड़ीसा के रहने वाले हैं उन्हें कोई आवेदन शुल्क नहीं देना होगा। पीडब्ल्यूडी को भी कोई आवेदन शुल्क नहीं देना होगा और बाकी सभी श्रेणी के लोगों को पांच सौ रुपए आवेदन शुल्क के रूप में जमा करने होंगे। आखिरी तारीख नौ फरवरी 2022 तय की गई है। वहीं आधिकारिक वेबसाइट की बात करें तो आप W W W dot O P S C dot G O.
www.gov.in पर जाकर आवेदन भर सकते हैं। इसके बाद अब हम बात करेंगे All India Institute of Medical Science AIIMS Jodhpur की तरफ से निकाली गई रिक्तियों के बारे में। पद का नाम है senior resident. Total number of vacancies की बात करें तो सभी पदों को मिलाकर रिक्तियों की कुल संख्या 125 है। जहां तक डिसिप्लिन की बात है तो अभ्यर्थियों के पास anaesthesiology and critical care, biochemistry, cardio thoracic surgery, community medicine and family medicine, dentistry, dermatology, venereology and leprology, diagnostic and interventional radiology, forensic medicine and toxicology, gastroenterology, general medicine, general surgery, hospital administration, medical oncology, haematology, microbiology, neurosurgery, nuclear medicine, obstetrics and gynaecology, ophthalmology, orthopaedics, paediatrics, pathology, lab medicine, pharmacology, physical medicine और rehabilitation, physiology, psychiatry, radiation oncology, public health, transfusion medicine and blood bank, trauma and emergency, medical और सर्जिकल। जहां तक शैक्षणिक योग्यता की बात है तो अभ्यर्थियों के पास MS, MD, DNB, MCH relevant discipline में होना अनिवार्य है। इसके साथ ही अगर हम उम्र सीमा की बात करें तो अधिकतम 45 साल तय की गई है। वहीं एप्लीकेशन फीस की बात करें तो यूआर ओबीसी को एक हजार रुपए, एससी एसटी को आठ सौ रुपए और पीडब्ल्यूडी को कोई आवेदन शुल्क नहीं देना होगा। आखिरी तारीख 20 January 2022 तय की गई है। वहीं आधिकारिक वेबसाइट की बात करें तो आप www.aimsjodhpur.edu.in पर पर जाकर आवेदन भरना होगा। इसके बाद अब हम बात करेंगे बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स BSF की तरफ से निकाली गई रिक्तियों के बारे में। पद का नाम है constable tradesman. Total number of vacancies की बात करें तो सभी पदों को मिलाकर रिक्तियों की कुल संख्या सत्ताईस सौ अठासी है। जहां तक डिसिप्लिन की बात है तो cobbler, tailor, cook, barber, sweeper, carpenter, painter, electrician, draughtsman, waiter, माली। जहां तक शैक्षणिक योग्यता की बात है तो अभ्यर्थियों के पास मैट्रिकुलेशन और डिप्लोमा रेलेवेंट ट्रेड में या इसके समकक्ष कोई डिग्री होना अनिवार्य है। उम्र सीमा की बात करें तो 18 से 23 साल तय की गई है। वहीं एप्लीकेशन फीस की बात करें तो यूआर ओबीसी को सौ रुपए, एससी एसटी और महिलाओं को कोई आवेदन शुल्क नहीं देना होगा। आखिरी तारीख 1 मार्च 2022 तय की गई है। वहीं आधिकारिक वेबसाइट की बात करें तो आप www.bsf.nic.in पर जाकर आवेदन भर सकते हैं। इसके बाद अब हम बात करेंगे Maharashtra public service commission MPSC की तरफ से निकाली गई रिक्तियों के बारे में। पद का नाम है civil surgeon. Total number of vacancies की बात करें तो सभी पदों को मिलाकर रिक्तियों की कुल संख्या एक सौ बहत्तर है। जहां तक शैक्षणिक योग्यता की बात है तो अभ्यर्थियों के पास एमबीबीएस की डिग्री होना अनिवार्य है। उम्र सीमा की बात करें तो अठारह से चालीस साल तय की गई है। वहीं एप्लीकेशन फीस की बात करें तो आवेदकों को सात सौ उन्नीस रुपए आवेदन शुल्क के रूप में जमा करने होंगे। आखिरी तारीख इक्कीस January दो हजार बाईस तय की गई है। वहीं आधिकारिक वेबसाइट की बात करें तो आप www.mpsc.gov.in पर जाकर आवेदन भर सकते हैं। इसके बाद अब हम बात करेंगे national health mission NHM Madhya Pradesh की तरफ से निकाली गई रिक्तियों के बारे में। पद का नाम है laboratory technician. Total number of vacancies की बात करें तो सभी पदों को मिलाकर रिक्तियों की कुल संख्या दो सौ तिरासी है। जहां तक शैक्षणिक योग्यता की बात है तो अभ्यर्थियों के पास डीएमएलटी, बीएमएलटी, बीएससी, एमएलटी में होना अनिवार्य है। उम्र सीमा इक्कीस से चालीस साल तय की गई है। वहीं एप्लीकेशन फीस की बात करें तो आवेदकों को कोई आवेदन शुल्क नहीं देना होगा। आखिरी तारीख तीस January 2022 तय की गई है। वहीं आधिकारिक वेबसाइट की बात करें तो आप www.nhmmp.gov.in पर जाकर आवेदन भर सकते हैं। इसके साथ ही रोजगार से जुड़े समाचार में आज के लिए बस इतना ही। तब तक के लिए धन्यवाद।